न्मस्ते दोस्तो निदी की विदी में आपका स्वागत है आज की हमारी विदी है स्वादिश्ट उडद और चने की मिक्स डाल असान तरिके से कैसे बनाई उसके लिए हमें चाहिए आधा कटोरी उड़त डाल आधा कटोरी चना डाल इन दोनों को मिक्स करके एक बाउल में अच्छे से धोरके तीन कटोरी पानी डाल कर आधा घंटा भीगने के लिए रख देते हैं लगबग आधे घंटे के बाद इस डाल को पानी सहीथ हमें कुकर में डाल लेंगे और दो कटोरी पानी और डालेंगे अब इसमें दो टी स्पून हल्दी पाउडर वन एंड हाफ टी स्पून नमक और एक चौथाई चमच हींग डालेंगे अब कुकर को बंद करके गैस पर उबलने के लिए रख देते हैं एक विसल आने के बाद हम गैस को एकदम धीरे कर देंगे और 15 मिनट तक उसी मददम आँच में डाल को पकने देंगे डाल हमारी पक चुकी है अब हम इसका चोग तयार करेंगे सीजनिंग और तड़का तयार करेंगे उसके लिए हम एक मीडियम साइज प्याज चाहिए बारी कटा हुआ हरा धनिया और हरी मिर्च लंबाई में कटी हुई एक पैन में दो टेबल स्पून घी लेते हैं जब गी अच्छे से गरम हो जाएगा तब इसमें हम वन एंड हाफ टी स्पून जीरा डालेंगे जीरे को बहुत अच्छे से भूनना है जब तक ये ब्लैक ब्राउन ना हो जाए जीरा हमारा ब्लैक ब्राउन हो गया है अब हम इसमें कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च डालेंगे अगर घर में बच्चे छोटे हैं तो मिर्च को बारिक मत काटिये वो मुह में आएगी प्याज को भी बहुत अच्छे से भूनना है इसको भी डार्क ब्राउन करना है थोड़ा जलना शुरू हो जाएगा तब तक इसे भूनना है यह लगबग तयार है अब हम इसमें एक टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे आदा टी स्पून गरम मसाला डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमारा चौंक तयार है इसमें हम अब अपनी उबली हुई डाल डालेंगे डाल डालते समय गैस को दीरे कर लीजिए ताकि डाल के चीटे आपके उपर ना गिरें इसको आदा मिनट तक हम पकाएंगे ताकि चौंक इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए हरा धनिया डालेंगे अब हम इसमें डाल हमारी लगबग तयार है हरा धनिया डालते हैं अब इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं और हरे धनिया से गार्निश करते हैं आप इस डाल को रोटी साधा प्राठा या चावल के साथ खाईए और खिलाईए आम शूर ये डाल आपको बहुत पसंद आएगी आप इस विदी को जरूर ट्राइ कीजिएगा प्लीज दीड खाईए